कि चार दिनों पहले कि एक फेक जीयों के सर्कुलेशन के कारण है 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 और तेलंगाना स्टेट में बहुत जगह पैनिक क्रियेट हुआ कि CCS के तरफ से इमिडियेट्री केस रिजिस्टेशन हुआ और उसके बाद CCS और टास्क पोर्स के जॉइंट ऑपरेशन में अक्यूजड श्रीपती संजीव कुमार को अरेस्ट किया गया अक्यूजड श्रीपती संजीव कुमार अपने डेल लैटॉप में ऑनलाइन जियो डाउनलोड करके उसको मॉर्फ करके टैंपर करके एपिडेमिक बिजीजेज रैट के तहट एक फेक जियो क्रियेट करके अपने सेलफोन से वाटसैप ग्रूप के वेरियस ग्रूप में सर्कुलेट किये और जिसके कारण बहुत लोगों को परिशानी हुई बहुत लोगों को पैनिक हुआ जैसा कि आप चानते है जियो एक प्रीट बोगोफ सीरियस ओक्यूमेंट है जो सरकार की जो नीती होती है पॉलिस्यों थे और उसके बारे में अगर कोई लाइटली या कोई mischief mind panic create करने के लिए अगर कोई false geo create करता है तो यह बहुत बड़ा गुना है बहुत बड़ा क्राइब है शुरीपती संजीव कुमार प्रेसेडेंट अफ माधापूर ओरिजनली नेसेडेंट अफ दर्गाह वित्ता नेलोर काउन का है और इस पूरे ऑपरेशन में अठावसों से जादा सेलफोन का एक्जामिनेशन हुआ और खास करके हमारे CCS की टीम साइबर सेल टीम अंडर दे लीडर्शिप अफ एसीपी के वीएम प्रसाद एसाइए जी सतीश रेड़ी और टास्क पोर्स में हमारे OSD पी राथा की शब्राव और उनके पूरे टीम मेंबर खास करके इंस्पेक्टर राजेश और सब लोग हमारे जॉइंट सीपी CCS अधिनाश मुहनती के लीडर्शिप में यह केस को डिटेक्ट किये और अब as per the law जो concern sections है अंडर 469, 505, 419, 468 यह सब के तैफ हम लोग केस को फर्दर आगे पोर्स में डालेंगे. Thank you so much. झालेंगे.